हरियाणा में रेवाड़ी-रोहतक हाइवे पर नहर के समीप तेज रफ्तार कार का टायर फट गया। टायर फटने के बाद कार असंतुलित होकर रोड पर कई पलटियां खाई और फिर पोल से टकरा गई। हालांकि हादसे में कार चालक की जान एयरबैग खुलने की वजह से बच गई, जबकि कार पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई। प्रत्यक्षदर्शी ने बताया कि वह दिल्ली जयपुर हाईवे से अपने घर जा रहा था, तभी एक ब्रीजा कार एनएच से रेवाड़ी-रोहतक हाइवे पर चढ़ी। कार हाईवे पर नहर के पास ही पहुंची थी कि अचानक अगला टायर फट गया, जिसकी वजह से कार असंतुलित हो गई और फिर कार ने कई पलटियां खाई और सड़क किनारे खड़े पोल से टकरा गई। प्रत्यक्षदर्शी की माने तो कार की रफ्तार काफी ज्यादा थी। कार में सिर्फ चालक ही था। टक्कर के बाद कार का एयरबैग खुल गया, जिसकी वजह से उसकी जान बच गई। हादसे में कार चालक के हाथ पर जरूर मामूली चोटें आई हैं। कार चालक भिवानी निवासी शख्स किसी काम से बावल में आया हुआ था और वापस लौटते वक्त शुक्रवार को ये हादसा हो गया। हादसे में कार पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई है। हादसे की सूचना के बाद चालक के परिजन भी मौके पर पहुंचे और चालक को निजी अस्पताल लेकर गए। News desk N1 Live.